डीडी एकाडवी में आप सब का स्वागत है मैं डीडी रॉय आज हम जीव विज्ञान के क्लास के दूसरे सेशन की चलिए शुरू करते हैं शुरू करने के पहले मैं कुछ बातों को बोलने आपके सामने रखना चाहूंगा यहां पर जो भी सवाल को मैंने डिल किया है वो सारे सवाल या तो SSC CGL में आये थे या 10 प्लस 2 में आये थे या मल्टी परफस में आये थे या रेलवे में आये थे या CPO में आये थे या सन्जोजन किया है जो मेरे को लगा कि यह भी सवाल के साथ योगी चित्रों को देते वे Bहूत ही संचित में वर्नन करने का कूशिश क्या है जो आगके दिमाग में एकदम व्यवस्तित रूप से रहे तो आईये क्लास हम शुरू करते हैं और इस क्लास के शुरू करने के पहले मैं बोलूँगा कि एक PDF लिंक भी मैंने दिया हुआ है इसके PDF को ले आप जरूर कर लेंगे क्योंकि PDF में सवाल भी है जवाब भी है और साथ में पीक्चर भी है जो एक या दो बार अगर आगे आप देखते हैं वीडियो के साथ के बाद तो फिर आपको बड़ी तेजी के साथ यात रहता है अर्थात कहने का मतलब है इसे स्लाइडिंग फेज में रखा हुआ है मैंने कि आप स्लाइड करते हुए कहीं पे भी बैठे हैं तीन मिनट में आपकी सवाल को देखके निकल जाते हैं और दिमाग में सारी बातें आपको खुद बखुद आ जाता है तो ये एक बहुत बड़ी ताकत है तो क्रिपया इस पूरे वीडियो को ही नहीं सासाथ में पीडियो को भी आप डाउनलोड करके इसका समुचित लाब अवर्शे उठाएं देए ओके चले क्लास अब शुरू करते हैं विच पार्ट अव धूमन बॉड़ी इस फस्ट हाइली एफेक्टेड बाई नुक्लियर रेडियेशन अर्था रता है कि नुक्लियर विकिरन से हमारे शरीर का कौन भाग सबसे प्रभावित होता है तो देखिए स्कीन अर्था चम्रा देखिए यहाँ पे जो आप जो फीगर को देख रहे हैं फिक्टे को देख रहे वहाँ भूरे कलर का है देखिए वह एब्नॉर्मल एडिया लिखा हुआ है ऐक्चुलि क्या होता है कि यह जो नुक्लियर रेडियेशन होते है तो नुकलियर विकिरन से सबसे पहला जो होता है चम्रे पे प्रभाव पड़ता है तो स्कीन पे सबसे पहले प्रभाव पड़ता है आलिव रिडले जो है एक प्रकार का कछुआ है इसको टर्टल बोलते हैं टर्टल मतलब चोटा कछुआ जो होता है तो यह टर्टल स्पीसिस को बोलते हैं इसका नाम है ओलिव रिडले देखे नीचे कान का एक ये दिया हुआ है कान के उपर का जिसको पिन्ना बोलते हैं अंदर में इयर ड्रम होता है जिसको हम हिन्नी में कान का परदा बोलते हैं इस कान के परदे पर 5 से 10 देशिबल की ध्वनी जो है वही बरदास्त कर सकता है इसके उपर का ध्वनी जो है वो शरीर के लिए हानिका रखा है इसलिए World Health Organization बिश्व स्वास्त संस्था ने 5 से 10 देशिबल के आवाज को ही अनुमो दिद किया है जोना सौक इन्वेंटेड दा वैक्सिन फॉर्म मतलब है कि जोना सौक ने किस चीज़ का टीका का इन्वेंशन किया था देखे पोलियो के टीका का उन्होंने इन्वेंशन किया था और सही में ये वंदनिये बेगती है किस क्यों है इन्होंने अपने इस मुख्त होने के लिए फ्री में दे दिया था इसलिए अगर मैं महातमाओं की बात करता हूं तो मैं मेरे हिसाब से जोनास सॉल्क भी एक जरूर ऐसे ही महान बेखती हैं जिन्होंने पॉलियो पॉलियो क्या है विटामिन डी के कमी से होता है जो हम आगे भी देखेंगे Cancer is a disease where we found uncontrolled मतलब control के बाहर क्या होता है cell division होता है क्योशिकाओं का विवाजन होता है देखे इस picture में एक बाएं तरफ है और एक दहिने तरफ है बाएं तरफ जो है वो क्या करते है पीले रंग का जो बुलते हैं क्या बुलते हैं उसको pink कलर का जो है देखे normal cells है एक से दो बनत है लेकिन अब दहिने तरफ देखेंगे ये cancer का cell है इसके DNA में खड़ा भी आ चुका है तो पहले एक से दो बना चार बना चार से असंख्य बन गए यही cancer है तो cancer में क्या होता है cell मर नहीं जाते है कोशिकाओं मरते नहीं है कोशिकाओं का असंख्य विवाजन सुरू हो जात है जिसके लिए गांठ बन जाता है वहाँ पर तो हम बूलते हैं ना मेलिगनेंट क्या करते हैं notes मेलिगनेंट notes मतलब है जो गांठ जो है जो गांठ को ही हम cancer कहते हैं तो cancer का मतलब है uncontrolled cell division देखे ये आपका क्या करते हैं repeat question है इसलिए मैंने इसका figures को नहीं डाला है lack जिसको ला बोलते है which is used as a sealing wax तो हमने देखा हुआ था ला एक किरे से बनता है किरा याद है डंठी पे था एक पहले चीटी भी था उसमें हमने देखा हुआ था तो वो जा जो है किसी जो हमारे जारकंड में सबसे जादा होता है तो ये एक प्राणी से होता है इनसेक्ट से होता है किरा से होता है किरा के शरीद से बाहर निकलने वाले रश से हिना या lack बनते हैं ट्रिपल वैक्सिन अर्थात होता है इसके अंदर में तीन टीका होता है इसको डीपीटी वैक्सिन बोलते हैं जो जनम के 48 घंटे का अंदर में जेना जरूरी होता है बच्चों को उसके अंदर में DPT बोलते हैं D मतलब डिप्थेरिया डिप्थेरिया देखिए बाएं तरह मुझ खुला हुआ है आपके यहाँ पे एक यह हो जाता है क्या करते हैं एक सफ़ेद रंगा दाग हो जाता है जो मतलब उसका लक्षन है दुसरा है पार्ट्विस वैक्सिन पार्ट् Fields वैक्सिन क्या है? यह पी देखो है मतलब हुपिंग कफ जो बार-बार बच्चों को खांसी आती है खांसी बलगम आते हम खुन तक निकल जाता है तो यह आप उपर का वह बच्ची का पिक्चर देख रहा है वो खास रही है, तो तीसरा होता है titanus, titanus vaccine आतो है तो इसको हम पहले भी हम देख चुके है, धनुस्टंकार हो जाता है, शरीर आपका मुर जाता है, जबड़ा आपका फस जाता है, वो आपका वो नहीं हो, उसके लिए दिया जाता है, तो बच्पन में ही 48 गंटे के अंडर में triple vaccine दिया जाता है, जिसको DPT बोला जाता है, D for dipteria, P for partusis, T for titanus, इसे जरूर याद रखेंगे, बार-बार सवाल आता है, Antibiotic is, मतलब है कि Antibiotic क्या पहले इसको समझ ले, Antibiotic का मतलब होता है Against Life, आपके जीवन के नहीं, आपके अंदर जो आक्रमन किये वे जीव हैं, उनके जीवन के एगेंस्ट में जो होता है, उसे Antibiotic करते हैं, देखें ये किसी जीवपदार से जैसे East से निकाला जाता है, और ये synthetic, मतलब, chemical से निकाला जाता है, और antibiotic दो काम कर सकता है, या तो वो जीवानों को मार देता है, या जीवानों के वन्श बृद्धी को रोग देता है, तो क्या है, हम एंगलिश में क्या बोलते हैं, a chemical synthesized by a microorganism against an other microorganism, तो है न, तो इसी का मतलब है, antibiotic means against life, a chemical synthesized by a microorganism against an other microorgan organism, एक chemical निकालना है, निकालता है, एक microorganism, जो chemical दूसरे मार के microorganism को मार देता है, तो उसी का नाम है, antibiotic, antibiotic, which one of the following can be synthesized by liver, liver से कौन सा विटामिन बनता है, देखिए एक लिवर का हमने यहां पिक्चर लिवर का एक लोव का पिक्चर है, और इसमें विटामिन के बनता है, विटामिन के का काम क्या है, रक्त को ठक्का बनने में मदद करता है, तो विटामिन के कहां बनता है, विटा इनके का काम क्या है, रक्त को ठक्का करने में, ब्लड को कोगुलेट करने में मदद करना, फ्लूइट पार्ट अव ब्लड डिवोइड अफ करपसल इस कॉल्ड, देखिए खून को अगर आप ऐसे रक्त देते हैं, तो जो परक्णली में आपको दिख रही है, नीचे आपका आरबीसी होता है, लाल रक्त कन होता है, बीच में आपका उपर जो है निले रंका जो दिख रहे है, हलका सा निला रंका है, वो आपका सफिद रक्त कन है, वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटिलेट से है, उपर प्लाजमा है, पानी वाला पंच जो पल प्लाजमा है, इसे हम और तब सीरम किसको बोलते हैं, सीरम बोलते हैं, जब खून पूरा का पूरा थक्का बन जाता है, देखिए यहां एक डॉपर्स के अंदर दिखाया जा रहा है, तो उसमें नीचे देखे एक सीरम में हम किसी केमिकल से रक्त को ठक्का बना देते हैं, तो उसके उपर जो पानी का अंदर होता है, उसे ही हम सीरम बोलते हैं, जब खून एक चेम्बर से दूसरे चेम्बर में वल्ब से होकर जाती है, तो एक आवाज होता है, जैसे आप नल की पानी कोलेंगे, तो भी देखें काफी फोर्स से अगर पानी आ रहा है, तो एक हलका सा आवाज होता है, इसको हम हर्ट मार्मर बोलते हैं, और जब यह में जाने में जो खून जा रहा है, वहाँ के वल्ब में कोई खड़ा भी हो गिया है, जिसके चलते हैं आवाज छोड़ा जादा आ रहा है, जिसको क्या बोलते हैं, हार्ट मर्मर. नाफानो आजिसेज़ा उल्ब में कहुआ ब स्कते हैं, जिसको खून खून जीड़ा पहले जुआने में जो बाइलोडिय में शर्णिम्मर अभी लिखे जाते हैं, तो वो सब के सब लैतिन हैं, लैतिन आज काते हैं, जिसको कल says लिस्टों होगा सून कहते हैं तो homo sapiens किया है यह एक latin language है है मिठास मिठास को हम यहिं देखो सुक्रो्स करते हैं Fructose करते हैं सुक्रोड किसमें होता सुगर के अंदभ गनबे में होता इससे चीनी निकलता है और दूसरे फल के जो मिठास होता है उससे किस के कारण होता है fructose के कारण होता है तो fructose जैसे ripe grapes contain मतलब पका हुआ अंगूर में क्या होता है तो fructose होता है हर पकेवे फल जैसे देखा है mango दिया हुआ है apple दिया हुआ है पियर मतलब नाशपाती दिया हुआ है तो ये सारे के सारे जो तो पके हुए फल होते हैं इसके अंदर में क्या होता है फ्रुक्टोज होता है MRI क्या है MRI शब्द का अर्थ है Magnetic Resonance Amazing Magnetic Resonance Amazing नीचे के जो पिक्चर देखते हैं बोलते हैं MRI करने के लिए पूरे आदमी को या जिस पार्ट में भी होता है वहाँ पे एक चुम्बकिया आपका Resonance Create होता है चुम्बकिया आउचेपन Create किया जाता है जिससे शरीर के अंदर के सारे पिक्चर साते हैं यह X-ray की वीदी है लेकिन X-ray में Ray यूज होता है X-ray यूज होता है यहाँ पे Magnetic Resonance में क्या होता है चुम्बकिया आउचेपन को Create किया जाता है Magnetic Resonance को Create किया जाता है इसके लिए इसका नाम है M-A-M-R-I The science dealing with the study of teeth is दंत चिकिस्थक दंत विज्ञान को क्या बोलते हैं Odontology O-D-O-N-O-D-O-N-T-O-T-O-L-O-G-O-G-O-G Odontology तो दंत चिक्ज्ञान को क्या बोलते हैं दंत के विज्ञान को क्या बोलते हैं Odontology The enzyme in whose presence glucose and fructose are converted into alcohol is देखे glucose मतलब होता है glucose तो आप जानते हैं क्या कि चीनी का ही सरल रूप है glucose और अभी हमने बोला कि फल के अंदर में जो मिठास होता है वो भी चीनी का एक पार्ट है उसे बोलते हैं fructose ये चाहे चीनी की मिठास हो या फल की मिठास हो इसे शराब में चेंज होता है अलकोहल में और उस शराब में चेल होने के लिए क्या ज़ूरत होता है जाइमेज जाइमेज करके एक क्या करते हैं एंजाइम है जो इसे शराब में चेंज करता है और जाइमेज किस में पाया जाता है इस्ट में जिस इस्ट से आपका रोटी बनता है और इसके लिए दिखे नीचे लिखावा है 18-20 डिगरी टेंपरेचर होना चीए तो मतलब इस 18-20 डिगरी में हलका गुंगुने इसमें सरस में अगर आप इस्ट को छोड़ देते हैं तो इसके जो जाइमेज है जाइमेज उसको आपको शराब में चेंज कर देता है तो देखे C6H12O6 ये क्या है ये आपका ग्लुकोस का फर्मुला है चाहे वो ग्लुकोस के रूप में हो चाहे वो फ्रुक्टोस के रूप में हो और ये जब कनवर्ट होता है तो इतहाइल अलकोल बनता है C2H5OH और कारवन डियोकसाइड निकल है प्लीज शराब मत बनाएगे घर में यार चाहे दस्टेडी ओव विसरल ऑरगन इस विसरल ऑर्गन का मतलब होता है हर महत्वपुर्ण अंग जो शरीर के अंदर है उसके स्टेडी को करना उसके स्टडी को करना को बोलते है स्प्लांग्नोलोची क्या बोलते है प्लांक्नेलोजी के अंधर में होता है इस चाहे वह पादब का कोश, प्राणी का कोश और बेखेकरी का कोश, बैक्टेडिया का कोश, इन सारे कोशों को सारे सेल्स के अध्यान जो microscope से होता है इसके बाध्यम से होता है उसे हम क्या करते हैं cytology cytology मतलब है कोश विज्ञान मतलब science of cells the study of extinct animal is called extinct animal का मतलब होता है लुप्त जीवों को जैसे डाइनोसर समसुनते थे तो उनके जो कंकाल है उनके कंकाल के base पर जो अध्यन क्या जाता है उसको बोलते हैं paleontology paleontology जो है वो है लुप्त प्राइज जीवों का अध्यन उनके कंकाल से the study of extinct animal is called paleontology the medical term used for the sleeplessness sleeplessness मतलब नींद नहीं आना जहां पर ये एक दिन का नींद नहीं आना होता है जो हर वक्त होता है कि रात को सोते हैं एक बज़े के पहले नींद नहीं आती है इस ये एक रोग की तरह है इसको बोलते हैं insomnia insomnia मतलब है sleeplessness insomnia एक वैगानिक नाम है जिसको बोलते हैं नींद नहीं आना तो insomnia the causative agent of tuberculosis is tuberculosis टीबी हम जानते हैं जिसको च्छाय रोग बोलते हैं जो आपके फुस फुस में होता है मतलब लंक्स में होता है इसके बारे में तो हब जानते हैं या पिक्चर भी देखें आगे भी पर चुके हैं क्योंकि आपने पुछा देखा हुआ था कि tuberculosis फैलाने में एक हाथ जो होता है बहुत बड़ा हाथ वो दुद का भी होता है और एक ये बैक्टेरिया से फैलता है जो सबसे सुच्छन बैक्टेरिया के ग्रूप में आते हैं और इसको क्या बोलते हैं मैकोबैक्टेरिया मैकोबैक्टेरियम से ठीवर कोली सीसव पराुब डिए माइकोबैक्टेरियम यहांपे ऑक दूसरे प्छमेल गॉल करते डिया है देखें रू conv कढगे की तरह दिख रहे हैं वो सारे के सारे आपके को बैक्टेरियम है The enzyme that is present in the saliva of many Saliva का मतलब होता है लार तो लार में जो enzyme होता है वो amylase होता है Amylase क्या करता है आप जो खाना खाते हैं जिसके अंदर starch और carbohydrate का portion होता है sugar का portion होता है उसे तोड़ देता है जिसके लिए आप कभी कभी चीनी खाने के बाद थोड़े देर के बाद आप मुव में खटेपन का एहसास होता है तो ये क्या है लार में कौन सा enzyme है जो आपको starch को पचाने में मदद करता है उसका नाम है amylase Blood cancer is otherwise called as Blood cancer मतलब रक्त में cancer Cancer का होना मतलब देखें सेल का एका एक uncontrolled development जो अभी हमने पढ़ा हुआ है तो leukemia क्या है? leukemia रक्त का cancer है देखें आप देख रहे हैं यहाँ पे एक blood का धमनी का चित्र है उसमें देखेंगे blood दो तरह के हैं एक जो blood का आकार खतम हुआ ये leukemia कहां पे होता है? देखें अस्थी मज्जा bone marrow में ही लाल रक्त कंद बनते हैं जब cancer होता है तो ये bone marrow में जो है ये marrow के जो सिल है इनका uncontrolled development शुरू हो जाता है देखें यहाँ हड़ी में कुछ पोर्शन में नीचे वाले में जो नॉर्मल bone marrow लिखा हुआ है देखें अस्थी मज्जा गोल गोल जो है और उसके बाद पीला भाग छुटा हुआ है और उपर में देखेंगे abnormal proliferation जहां लिखा हुआ है वहाँ देखेंगे पूरा का चौकोर भाग जो है आपके मज्जा से भढ़ गिया है वो abnormal growth है जिसके कारण एक बच्चे का यहाँ पर दिया हुआ है दो फोटो है एक देखेंगे जो case नहीं है जढ़ गिया है यह इसका leukemia का treatment हो रहा है chemo therapy से जिसके लिए उसका चेहरा वैसा देख रहा है और दहिने वाला जो चित्र है वो उस बच्चे की पहले की चित्र है तो यह एक बहुत ही uncontrolled रोग है अभी तो इसमें थोड़ा सा हम यह पाय हुए है खाली यही दुआ करते हैं कि भगवान को अपने जानने वाले में से किसी को भी यार लियूके मिया नहीं हो रेडियो इम्यूनो एसे यह जो थेरापिया यह किसके लिए यूज होता है कि आपके रक्त में एंटी बॉडिस जो मतलब बाहर से लडने की ताकत जो है आपके शरी के अंदर में जो एंटी बॉडिस बनता है वो कितना है और आपके रक्त में आपका हॉर्मोन कितना है दोनों ही जोड़त है जीवन क्रिया को चलने के लिए देखिए उसमें क्या है कि नेक्रोटिक डिटेक्शन अब ड्रग लेते हैं तो आपके यह एंटी बॉडिस और हॉर्मोन में किसी को तो उसको भी चेक होता है RIA से और हॉर्मोन लेबल जो बोला मैं RIA से चेक होता है लुकेमेनिया वाइरस जो है फिर वही आता है कि वही आपका जो ब्लड कैंसर के जो वाइरस से अगर किसे हो रहा है तो उसको भी RIA टेस से ही जाया आता है पेप्टिक अलसर का भी डायोगनेसिस जो है RIA से होता है इस तरह निउरो ट्रांसमीटर में भी निउरो ट्रांसमीशन में भी RIA का इस्तेमाल होता है इस तरह RIA बहुत important एक check-up है जो आपका radiology के अंदर में आता है और इससे आपने दिखा कि blood में antibodies और हर्मोन के मातरा को जानते हुए इतने सारे रोगों के बारे में हम पता करते हैं विच वन फॉलविग इस नॉट ए ट्रू स्नेक देखने में तो साप जैसा लगता है वो साप नहीं है बलकि एक छिपकिली का वंस धर है जिसको glass snake बोलते हैं जिसको आप देख रहे हैं ये छिपकिली का वंस धर है छिपकिली आउस साप में बहुत अंतर होते हैं ये छिप सब्सक्राइब करते हैं तो मतलब glass snake जो है वो साप नहीं होता है साप की तरह दिखता है जिसके बच्चे माता का दुद पीते हैं जैसे आपके खरगोश होते हैं कुट्टे होते हैं बिल्ली होते हैं भैंस होता है गाए होता है कंगारू होता है बंदर होता है आपका बाग होता है सिंग होता है दूसरा जिनके चमरे पे लोम होते हैं हेर होते हैं और जिसमें डायफ्राम होता है च्छाती के अंदर और थ्री मिडल इयर ओसिकल्स होता है यह तो बाद में हम देखेंगे तो उसको मैमेलियंस करते हैं तो अभी आप देख रहे हैं, इसमें वेल है, वेल जबकि पानी में रहता है, ये भी मैमेलियन है, बच्चे इसके दूद पीते हैं, बैठ है, चमगादर है, कंगारू है, हिपोपोटमास है, ये सारे के सारे जो है, मैमेलियन गृप्स में आते हैं. विच वन अभी पेर्स बिलॉंग्स टू कार्टी लेजिनस फिश, जरा आप कान पे हात रखिये तो, अरे घबड़ाये नहीं, कान पे हात रखिये तो देखेगा, कान आपका मूरता है, लेकिन एक थोड़ी करक सी भाब है, ये क्या ये कार्टी लेज है, बोन नहीं है, आप पेर के हड़ी को बीच में आप करक महसूस करते हैं, तो क्या है कि कार्टी लेज है, वो हलका सा होता है, मतलब वो मूर सकता है, तो आप शार्क और रे, दो मचली है, बाय तरफ का मचली शार्क है, बीच का मचली रे है, ये जो है कार्टीलेजियस फिश है, इसके अंदर मे पूरे bones नहीं मिलते हैं, इसमें cartilage होते हैं, इसके लिए भेंग कर तेजी भी पकर सकते हैं, और bones क्या होते हैं, अगर मचली खाते हैं, तो आप मचली का एक मेरुदंड देखते हैं, जो पूरे शक्त होता है, तो cartilagious fish में क्या आता है, दो आपके example को देख लिजिए, और का की बात को याद रखेंगे, तो cartilage आपसका तुरत याद आ जाएगा, और वो cartilage में होता है, शार्क मचली और रे मचली. Which of the following is not a true fish? देखिए, नाम है, silver fish, लगता है, silver जैसा चमकता हुआ, कोई मचली होगा. जी नहीं, अगर आप पुराने किताब को देखेंगे, बड़ा हुआ है, घर में है, देखेंगे, इस तरह का एक कीरा निकलता है. यह चमकीला सा होता है, और इस तरह का देखने में होता है, ठीक से देखी, इसको आपने जरूर देखा है, यह घर में, जहां पे बहुत दिनों से कोई चीज़ परावा रहता है, यह रहता है, इसी का नाम है, silver fish. तो यह fish देखके, आप मत समझ लिजीगा कि यह fish है, जैसे glass snake, snake नहीं होता है, उस तरह silver fish, fish नहीं होता है, यह किताबों के वीच में रहने वाला, आपके cupboard के अंदर रहने वाला, एक छोटा सा जीव है, काफी छोटा होता है यह. जोन ग्रेगर मेंडल, जिसने बताया था कि जीवन कहां से आया, laws of heredity, इनका जीवन काल है, 1856 से 1863 में, जीवन काल नहीं है, सोड़ी, मतलब है, इनके जो पसिद्धी की बात है, उन्होंने देखिया, 28,000 मतर के पेरों पे उन्होंने, क्या-क्या, research किया, कर यह basically एक पादरी थे और एक बहुत जारा घुमे भी थे पुर्यविश्य, और उसके बाद उन्होंने बताया कि जीवन में की जो बिविदता है, एक प्रानी से दुसरे पानी की बिविदता है, law of heredity, अनुवन्शीता का, इन सारों के बारे में सबसे पहले उन्होंने ए